हेलो Redmi 4 users, क्या हाल चाल है आपके? बताएगा? जरूर क्योंकि यहाँ वे फिलाल इस Redmi 4 के डिवाइस का हाल चाल को जाने ही खराब होता हुआ नजरा रहा है डे बाइडे बट आप सुभी के लिए एक काफिक कमाल का इंटरेस्टिंग कलरफूर रोम लेकर आया हो क्योंकि यह फर्स्ट टाइम हमारे Redmi 4 डिवाइस के लिए बिल्ड किया गया है तो चलिए पदा करते हैं से किस्टमाइशन को, स्टिबिलिटी को और साथ याद परफॉरमस को तो वीडियो शुरू कर जाए तो यहाँ पर आप देख सेते हो कि Android विजन आपको टेन देहने को मिलता है और जो रोम का नेम है वो है टाइटेनियम ओएस और यह एक 1.1 का अनोफिसल वीड है जहाँ पर मेंटेनर अभी अन्नोन है तो जल्दे आपको देहने को मिल जाएगा फाइब मार्च का लेटेस्ट वालर सेक्योर्टी पैच दिया गया है और साथ साथ यहाँ पर बीडेन जो है आपको देहने को मिल जाता है 19 मार्च का यहाँ पर करनेल एल एल ए यूएम का यूज किया गया है जो कि डिटेल्स काफ़ अच्छा प्रवाइट करता है प्रफाउमेंस और बैटी के मामले में यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा मल्टी कलर में देहने को मिल जाता है टाइटिनियम ओईस वहें पर सिस्टम क्यों आते हैं तो आपको काफ़ी मोस्ट इंट्रेस्टिंग फीचर्स जो कि हमारा गेमिंग, बालेंस और नॉर्मल एडिशन पर काम करने वाला प्रफाइल है जो कि आपको काफ़ी अच्छा खासा इंप्रॉमेंट प्राइट करता है जब आप गेमिंग यूज करते हो यह आपको बैटीर चाहिए है प्रफाइट चाहिए है बालेंस यह मिल जाता है यहाँ पर इनेवल करके अगर आप पुरे दिन कम्प्यूटर से कनेक्ट रखते हो आपको अच्छा खासा चार्जिंग का स्पीड देखने को मिल देगा बागी कलर का जो कलाबरेशन अगरा है वो आप कर सकते हो डिस्प्ले की कलर को और इन्हेंस करना डेवलोपर का ओप्सन पहले सापको इनेवल मिलता है मल्टियूजर से काउंट जो है आपको मिल जाता है तो आप इसका भी बेनिविट ले पाओगे डिजिटल वैलिंग और बाकिया दर चीज़ें मिलते ही वही पर अगर हम आते हैं बाकिया दर ओप्सन पे जैसे के हमारा साउंट का प्रोफाइल तो साउंट का प्रोफाइल में आप देखते हैं तो लाइनिंग वाक की ही मल्टि कलर का गिरिडियन दिखाई दे रहा है इसमें सेडियोल भी ऑप्सन मिल जाता है वही पर आपको अडेप्टिव ब्राइटनेस देखने को मिलता है जो कि फिलाल मैंने आफ रख रख रखा है ताकि ब्राइटनेस से रिलेटेड डिस्टर्मेंस नहों रिडिंग मूड और कलरियाशन यहां पर भी मिलता है इंड़ा इंड़ आटेंटर जो सपोर्ट है वह आपको यहां पर देहनी को मिलता है कुछ इस तरीकी का जो कि आप अपने चेंज कर सकते हो fonts बगेरा वहीं पर हैं आपको clock भी आपको दिये गए तो जो भी आप clock इन्योल करना चाहते हो आप कर सकते हो वहीं पर wallpaper में आपको titanium का wallpaper मिलता है और इसका खुद का एक application भी मिलता है जिसके नोसे आप change कर सकते हो मुँए पर always on notification, add widget from lock screen भी option नजर आते हैं नीची कर आते हैं तो आपको cutout मिलता है जो कि हमारे किसी काम के नहीं है लेकिन वह ऐसे device जिनमें जो cutout supportable है उनके लिए काफी helpful features है मुँए पर ही मिलता आपको theme recorder जहाँ पर gradient picker दिया गया है तो आप अपने अनोसार जो भी color आप use करना चाहते हो यह feature से ना भाई मुझे really में काफी जाड़ा पसंद आया है क्योंकि हम खुद से multi color है जो generate कर सकते हैं यह देख सकते हो आप मैंने कुछ इस तरगी से combine किया जो कि काफी अच्छा है जो कि हमें revenge में दिखाई दीता था बट उससे एक step आगे निकल जाता है अपने combination के वजह स यहां पर आपको मिलता है इसका extra customization जहां पर EY बिल्कुल ही चेंज कर दिया गया है क्योंकि यह first row में जो कुछ इस तरगी का EY प्रवाइड करता है फर्स्ट में आपको मिलता है status bar जहां पर double tap block setting यहां पर name वगरे डालना जो कि मैंने MK डाल रखा है वसकार speed meter वगरे आपको देखने को मिलता है battery percentage 4G icon और voltage में इतने सारे options दिये गए है तो जो भी आपको अच्छा लगता है वो आप change कर सकते हो लिकिन जो by default use किया गया है व जो double tap to sleep media code और यहां fingerprint authentication charging info वगरा आपको देखने को मिल जाता है वहें पर click settings में आपको disable click settings वगरा दिखाई देता है और बाकिया बलो जोट के status वगरा नजराते हैं वहें पर आप देख से तो यहां पर voltage का इकन चेंज हो गया है जबकि अभी मैंने चेंज किया था तो नहीं हुआ था तो थोटा टाइम यहां पर देना परता है अब चलिए डार्क मूट को फिलाल कर लेते हैं और ताकि आपको अच्छा सा clear view है जो नजरा है अब आगे कर आते हैं gestures पर आपको layout मिल जाता है neighbor मिल जाता है but यह पर ऐसे disabled रहता है आपको manually enable करना पड़ेगा वहें पर इसके hide करने के option मिल जाते है pills वगर एक और back button को लेकिन आप enable करोगे तब इसकी का benefit है जो ले पाओगे notification के अंदर hands up counter जो कि यहाँ पर दिखाई देता है notifications के उसा age lighting भी दिया गया है तो age light भी आपको मिल जाता है बाकि आप connecting, disconnecting और waiting पर भी आपको vibration feel होता है calling time यहाँ पर MIC पर आते हैं तो screen shoot type मिल जाता है कि इस टाप आपको click करना है selectable या फिर normally gaming mood, desociation and condition दिखाई देता है वही पर अगर आप back योड चलते हो और screen shoot किलिक करते हो तो आपको longer screen shoot किलिक करने की facility मिल जाता है जो कि oxygen वे से निकाला गया है तो यह भी काफे अच्छा facility है जो कि Android 10 के इस room के साथ आपको नजर आता है आए के चलते है more features के उपर तो यहाँ पर ambient के अंदर आपको level मिल जाता है, charging मिल जाता है, double tap मिल जाता है उसके बैटिक अंदर charging animation और यहाँ पर web blocker, alarm blocker दिखाई देता है screen के अंदर आपको framework value मिलते हैं, animations में आप animation लगा सकते हो हरक टाइल्स वगेरा को वहाँ पर button के अंदर आपको hardware button disable करने का option मिलता है, लेकिन अगर आप software enable करते हो तभी benefit होगा, otherwise कुछ खास benefit नहीं मिलेगा वहाँ पर volume panel के अगर बात करें तो कुछ इस तरीके आपको MIUI type का है, जो देखनी को मिल जाता है साथ से अगर हम यहाँ पर आते हैं, network settings पर आप देखोएंगे यहाँ पर वाइफ़े का service भी दिया गया है, बट यह काम नहीं करता है, क्योंकि हमारा hardware support नहीं करता है, सिर्फ यह option दिखाई देता है, बट workable नहीं होता है वहीं पर आप video call करना चाहते हो, तो आज आते है video call के details के उपर, उसके लिए हमें आना होगा gallery के पास तो आप देखते हैं यहाँ पर video call connect हो गया था, बट problem यह है कि video call connect होता है, बट disconnect हो जाता है यहाँ आप चाहा के भी video call नहीं कर सकते हो, रही बाद geo की calling की, तो यहाँ पर geo calling आप easily कर पाऊगे, कोई भी problem नहीं आता है लेकिन यहाँ पर एक छोटा सा bug है, वो है Bluetooth का, यहाँ पर Bluetooth का headset आप सिर्फ उसे music listen पर काम कर सकते हो, लेकिन calling के time आप यूज नहीं कर पाऊगे call recording का भी features आपको यहाँ पर मिल जाता है, जो कि आप यूज कर पाऊगे, और unknown calls वगरे को block करने का भी आपको advanced features मिलता है वह अगर net safety की बात करें, तो हाँ net safety भी बिल्कुली pass मिल जाता है, लेकिन first time अगर आप root करते हो, तो आपको net safety में error देखनी को मिलेगा, तो आपको magic module का यूज करना होगा, जो कि आप देख सेकते हो, save patch इसके अगर आप यूज करते हो, तो आपको net safety बिल्कुली pass हो जाएगा, वहीं पर आपका जो play store का certification है, वह भी आपको pass मिल दाएगा, तो इस patch के बाद आप banking app यूज कर पाऊगे, अगर आप root करना चाहते हो, तो वह अगर untutu की बात करें, तो यहाँ पर जो मैंने gaming पे profile दालके चेक किया, untutu का score वह भी latest वाले version के उपर, तो total score मुझे मिला है 69921 का, जो कि मैं कवा हूँ, वह एक काफी अच्छा है, और first build है, तो काफी अच्छी improvement है, बस यहाँ पर कमी मुझे 2-3 चीजी जो की लगी है, जो की fix हो जाए तो मज़ा आजाएगा, first है आपका, य smart charging है, इसमें bug है, अगर आप इस पर जैसे ही tap करते हो, आपका device restart हो जाता है, जा पर आप देखते हैं, तो इसका boot connection में बिल्कुली अलग सा है, तो यहाँ पर यह दो major से bug है, जो की अगर आप ignore कर सकते हो, तो यह रोम आपको काफी जादा benefit void करने वाला है, बाके the features के वाले benefit जो हमें provide किया गया है, यह मुझे काफी जादा लाजवाब लगा, so guys, wait करते हैं इसके next update का, और जैसे fix हो जाता है, सब कुछ मैं आपको complete, अब आप मुझे बचाना है इस वीडियो में, कि आपको यह रोम कैसा लगा, आप इसे try करना चाहोगे, आप या फिर next update के fix का wait कर करके जाना है, क्योंकि guys, दिन पर दिन आप लोग है जो कम होते जा रहे हो, और ऐसे ही रहा, तो फिर यह भी device मेरे हाँ से कम हो जाएगा, so, bye bye